हाय गाइस, मैं हूं रॉय। मैं आज आपके लिए ले आया हूँ एक और टेक न्यूज़। Apple ने अपना iPhone सीरीज से सिम स्लॉट हटाना चाहती है, तो आज हम इस विषय पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को हमारे साथ बने रहना और लास्ट तक जुड़े रहना। तो अगर आप हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। चलिए आगे बढ़ते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि Apple ने प्रमुख अमेरिका ग्राहकों को सितंबर 2020 तक ई सिम ओनली स्मार्टफोन लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। iPhone XS सीरीज और iPhone XR के साथ Apple ने दुनिया भर में डुअल सिम कार्ड सपोर्ट देने शुरू किया, क्योंकि उनके पास कैरियर के साथ काम करने वाला प्राइमरी नैनो सिम और सेकेंडरी ई सिम सपोर्ट है। iOS 12.1 डुअल सिम और ई सिम फंक्शनलिटी के लिए सपोर्ट लेकर आया। अगर Apple सिम स्लॉट को हटा देते हैं तो यह स्पष्ट नहीं है कि डुअल सिम विकल्प का क्या हो जो वही कुछ देशों में पेश कर रहा है। रिपोर्ट के अनुसार Apple कुछ iPhone 40 मॉडल से शुरू होने वाले फिजिकल सिम कार्ड स्लॉट को हटा सकता है, लेकिन अभी भी इसकी पुष्टि नहीं हो हुई है। मैक्स रूमर्स के अनुसार सितंबर 2020 तक बिना सिम स्लॉट के iPhone मॉडल बेचने की योजना बना रहा है। यह ब्राज़ील की एक वेबसाइट की हासिल रिपोर्ट के बाद यह ब्राज़ील की एक वेबसाइट की हासिल रिपोर्ट के बाद आया है कि जिसमें कहा गया है कि Apple 2023 में iPhone 15 प्रो मॉडल की फिजिकल सिम कार्ड स्लॉट हटा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ ऑफिशियल टेक न्यूज़। आपको हमें नीचे कमेंट करके बताना है कि कौन सी अच्छी लगी या बुरी लगी। अगर अच्छी नहीं लगी तो भी हमें बताना है। अगर हमारी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलती है और एक न्यूज़ के साथ।